Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं इस वीडियो में साड़ी से नायरा कट कुर्ती बनाना सिखाऊंगी। यह मैंने ढाई मीटर लाइनिंग का कपड़ा लिया हुआ है। सबसे पहले हम अस्तर पे कटिंग करेंगे। अस्तर को मैंने डबल में फोल्ड करके रख लिया है, इसको एक बार और फोल्ड कर लेंगे। टोटल चार तह में फोल्ड करना है। इसके बाद हम चोली का जो पार्ट होता है उसकी कटिंग के लिए कपड़े का मेज़रमेंट देख लेंगे। लंबाई में सोलह इंच लगेगा और चौड़ाई में हमें इधर से साढ़े बारह इंच चाहिए। हमारा कपड़ा कम आ रहा है तो यहाँ से हमें साइड में तीन इंच का कपड़ा जोड़ना पड़ेगा, इसलिए लंबाई में हम उन्नीस इंच पे कटिंग करेंगे और तीन इंच कट करके उसमें से साइड में जॉइन कर देंगे। ये हमने सोलह इंच लंबाई में और इस तरह से चौड़ाई में भी कपड़ा कट करके यहाँ पे तीन इंच का पट्टी जोड़ लिया है। दोनों साइड में हमने इस तरह से कपड़ा जोड़ लिया है। इसके बाद अब हम चोली की कटिंग करेंगे। अब हम मेजरमेंट देख लेंगे। लंबाई पैंतालीस इंच है, शोल्डर तेरह इंच, सीना बयालीस इंच, कमर सैंतीस इंच, आगे गला छः इंच, पीछे गला सात इंच, हाथ की लंबाई चौदह इंच, गोलाई साढ़े दस इंच और आर्म होल नौ इंच है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम साढ़े छः इंच पे शोल्डर का निशान लगाएंगे। आर्म होल डाउन करेंगे छः इंच पे। यहाँ से हम चेस्ट के लिए एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। चेस्ट का साइज है बयालीस इंच, तो उसका चौथा भाग करके साढ़े दस इंच पे एक निशान लगाएंगे और दो इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे। यहाँ से डेढ़ इंच पे एक निशान लगाएंगे। आर्म होल की गोलाई का शेप दे देंगे। इधर से हल्का सा आर्म होल डाउन कर देंगे। नेक विड्थ लेंगे हम ढाई इंच पे। गले की लंबाई लेंगे छः इंच पे। एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे छः इंच तक। इधर साइड से भी एक लाइन ड्रॉ करके बॉक्स बना लेंगे। गले की गोलाई का शेप दे देंगे। यहाँ से हम अंदर आधा इंच डाउन करेंगे और इस तरह से फ्रंट साइड के आर्म होल का शेप दे देंगे।
अब हम कमर का निशान लगाएंगे। कमर सैंतीस इंच है, उसका चौथा भाग करके सवा नौ इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच टक्स के लिए रखेंगे और दो इंच सिलाई मार्जिन। यहाँ से हम चार इंच पे एक निशान लगाएंगे फ्रंट साइड के टक्स के लिए। ऊपर से हम ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। इस निशान को जहाँ हमने ग्यारह इंच पे निशान लगाया है वहाँ तक मिला देंगे। टक्स के लिए दोनों साइड से आधा आधा इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। गले पे कट लगा लेंगे। उसके बाद दोनों पार्ट को हम अलग अलग कर देंगे। फ्रंट साइड के गले की कटिंग कर लेंगे। यहाँ से हम आधा इंच ऊपर एक निशान लगाएंगे। इस निशान को टक्स के इस निशान से जोड़ देंगे। इसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। टक्स पॉइंट पे एक कट लगा लेंगे। दूसरे साइड भी टक्स के मार्क को ड्रॉ कर लेंगे और आर्म होल की भी कटिंग कर देंगे। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। यहाँ से हमने जो दो इंच सिलाई मार्जिन लिया था उसको छोड़ के हम कमर का सेंटर निकालेंगे। इस तरह से मेजर टेप को फोल्ड करके हम कमर का सेंटर निकाल लेंगे। दोनों साइड से हम आधा आधा इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे। यहाँ से हम आधा इंच ऊपर एक निशान लगाएंगे, जिस तरह से फ्रंट पार्ट में निशान लगाया था, और इस निशान को टक्स के इस निशान से ज्वाइन कर देंगे। इसके बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ से हम ऊपर पाँच इंच तक निशान लगा लेंगे टक्स के लिए। इसके बाद हम बैक साइड के गले की कटिंग करेंगे। गले की लंबाई सात इंच है तो एक सात इंच का बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद हम राउंड शेप दे देंगे और इसकी कटिंग कर लेते हैं। अब हम नीचे के पार्ट की कटिंग करेंगे। चौड़ाई में हम पूरा कपड़ा रखेंगे। कुर्ती की लंबाई पैंतालीस इंच है, उसमें से ऊपर का पार्ट हमने चोली कट किया सोलह इंच का, तो तैयार पंद्रह इंच आएगा। पैंतालीस में से पंद्रह इंच माइनस करके यहाँ पे हमारा तीस इंच आएगा। लंबाई में हम तीन इंच एक्स्ट्रा सिलाई मार्जिन रखेंगे, तो ये टोटल थर्टी थ्री इंच यानी तैंतीस इंच का कटिंग करेंगे हम। यहाँ से हम लंबाई में तैंतीस इंच पे निशान लगाएंगे।
दोनों तरफ से तैंतीस इंच पे निशान लगा लेंगे। दोनों निशान को इस तरह से मिला के एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। इधर साइड से कपड़े को सीधा कर लेंगे। हमारे अस्तर की कटिंग हो गई। अब हम इसको मेन कपड़े पर कट करेंगे। चोली की कटिंग हम पल्लू के साइड से करेंगे। इसके बाद हम नीचे के पार्ट की कटिंग करेंगे। हमने यहाँ से लेस और फॉल निकाल लिया है। लाइनिंग के कपड़े को लेंगे इस तरह से, इसकी चौड़ाई माप लेंगे। इसके बाद हम इसके अकॉर्डिंग कपड़े को डबल फोल्ड करके कटिंग कर लेंगे। इस पे हम लाइनिंग के कपड़े को रख के उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा कपड़ा बढ़ा के कट कर लेंगे। अब हम स्लीव की कटिंग करेंगे। स्लीव की लंबाई चौदह इंच है तो हम पंद्रह इंच पे निशान लगाएंगे। एक इंच सिलाई मार्जिन ऐड करेंगे। यहाँ से हम तीन इंच डाउन करेंगे। आर्म होल नौ इंच है तो साढ़े आठ इंच पे एक निशान लगाएंगे और यहाँ से राउंड शेप दे देंगे। हाथ की गोलाई साढ़े दस इंच है तो उसका आधा करके सवा पाँच इंच पे निशान लगाएंगे और दो इंच सिलाई मार्जिन ऐड करके हम इसकी कटिंग कर देंगे। अभी हम सिंगल स्लीव की कटिंग कर रहे हैं। इसके बाद हम दूसरे स्लीव की कटिंग करेंगे। इस तरह से हम दूसरे स्लीव की कटिंग कर लेंगे कपड़े के ऊपर रख के। सेंटर में कट लगा देंगे। फ्रंट साइड में आधा इंच अंदर डाउन करके एक निशान लगा लेंगे इस तरह से। इसके बाद दोनों स्लीव को ओपन करके आर्म होल छाट देंगे। ये हमने सभी पार्ट को कटिंग कर लिया है। अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। तो सबसे पहले हम लाइनिंग के कपड़े को मेन कपड़े पे रख के सभी किनारों पे सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह से सभी पार्ट को मेन कपड़े पे रख के स्टिच कर लेना है। उसके बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके निकाल देना है।
अब हम टक्स की सिलाई करेंगे। सबसे पहले हम टक्स के ऊपर इस तरह से सिलाई लगा लेंगे क्योंकि हमारा कपड़ा बहुत लूज़ है। इसके बाद हम इसको फोल्ड करके आधा इंच सिलाई मार्जिन लेके टक्स लगा लेंगे। दोनों साइड का टक्स लगा लेंगे। बैक साइड का भी इसी तरह से टक्स लगा लेंगे। अब गले पे पट्टी लगाएंगे। इस तरह से डेढ़ इंच का उरेब में पट्टी कट कर लेंगे और गले पे रख के इस तरह से स्टिच करना है सीधे साइड से। स्टिच करने के बाद पूरे गले पे कट्स लगा लेंगे छोटे-छोटे और अस्तर को पलट के उसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। इसी तरह से बैक साइड के गले पे भी पट्टी लगा लेंगे। इसके बाद हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। सबसे पहले सीधे में हम शोल्डर जॉइंट करेंगे। इसके बाद कपड़े को पलट के इस तरह से उल्टे साइड से सिलाई लगा लेना है। दूसरे शोल्डर को भी इसी तरह से स्टिच कर लेंगे। अब हम पट्टी को अंदर साइड फोल्ड करके पूरे गले में सिलाई लगा लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये हमने पूरे गले को स्टिच कर लिया है। फ्रंट साइड के गले पे लेस लगा लेंगे। हमने लेस लगा लिया फ्रंट साइड के गले पे। स्लीव ज्वाइंट करेंगे। अब हम स्लीव को सेंटर से ही रख के ज्वाइंट करना है। इस तरह से सिलाई लगा लेंगे, सिंगल सिलाई लगाएंगे। इसके बाद हम वापस इसको पलट के दूसरे साइड भी सिलाई लगा लेंगे।
अब हम इसको सीधा करके कपड़े को अंदर साइड रख के पूरे आर्म होल पे सिलाई लगा लेंगे, जिससे हमारे स्लीव में फिनिशिंग दिखे। इसी तरह से दूसरे साइड का भी स्लीव जॉइन कर लेंगे। अब हम स्लीव पे लेस लगा लेंगे। नीचे साइड से आधा इंच सीधे साइड हम फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद इस पर लेस को रख के हम स्टिच कर लेंगे। लेस में दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। यह हमने दोनों साइड का स्लीव रेडी कर लिया है। अब हम नीचे का पार्ट ज्वाइन करेंगे। दो इंच सिलाई मार्जिन जो रखे थे उसको छोड़ के उसके बाद हम प्लेट्स डालेंगे। इस तरह से दो इंच तक हम सीधी सिलाई लगाएंगे। यहाँ से हम प्लेट्स डालना चालू करेंगे। छोटे छोटे प्लेट्स डालेंगे इस तरह से। इधर से हम दो इंच पे निशान लगा लेंगे। दो इंच छोड़ के हम यहाँ तक प्लेट्स डालेंगे और सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद इसको सीधा करके इसके ऊपर से सिलाई लगा लेंगे। अंदर के कपड़े को ऊपर साइड ही करके सिलाई लगाएं। इसी तरह से दूसरे साइड के पार्ट को भी स्टिच कर लेंगे। इसके बाद हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। हाथ की गोलाई का निशान लगाएंगे। यहाँ से दो इंच सिलाई मार्जिन रखते हुए इस तरह से निशान लगा लेंगे और उस पर सिलाई लगा लेंगे। पूरे कमर तक दो दो इंच पे निशान लगा लेंगे। अब हम यहाँ से नीचे साइड चार इंच पे एक निशान लगाएंगे और इधर से हम एक इंच सिलाई मार्जिन रखेंगे साइड से और हम दो तीन सिलाई लगा लेंगे पास पास में। दोनों साइड इसी तरह से स्टिच कर लेंगे। यहाँ से आधा इंच फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। ऊपर तक हमें पूरा इसी तरह से सिलाई लगाना है। टोटल एक इंच हमारा कपड़ा अंदर साइड फोल्ड होगा। यहाँ पे इस तरह से कपड़े को घुमा के चौक बैठा लेंगे। इसके बाद अब हम नीचे तक सेम उसी तरह से सिलाई लगा लेंगे। दूसरे साइड का भी इसी तरह से सिलाई लगा के रेडी कर लेंगे। नीचे साइड हम इस तरह से आधा इंच सीधे साइड फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर लेस लगाएंगे।
बैक और फ्रंट दोनों साइड में हम इसी तरह से लेस लगा के रेडी कर लेंगे। ये हमने दोनों साइड लेस लगा के रेडी कर लिया। हमारा कुर्ती बन के रेडी हो गया है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं।